तो आपको एक पार्टनर Sanjay का interestondrawing निकालना है under the following alternative cases. अब वो केसेस क्या-क्या हैं वो समझ लीजिए, सुन लीजिए। केस वन में कहा गया है कि वो रुपीज़ सेवेंटी फाइव हंड्रेड निकाल रहा है in the beginning of each quarter. ठीक है बच्चों, तो केस वन में जो उसने पैसा निकाला है वो seventy five hundred in the beginning of each quarter निकाला है, तो पूरे साल भर में उसने पैसा निकाला होगा seventy five thousand into four. Interestondrawing का रेट है टेन परसेंट, तो टेन बाय हंड्रेड लिख दीजिए। और क्योंकि वो बिगनिंग ऑफ एवरी क्वार्टर पैसा निकाल रहा है तो ऐसे में एवरेज टाइम पीरियड जो लिया जाएगा for calculating interestondrawing वो सेवन पॉइंट फाइव मंथ्स लिया जाएगा। ठीक है बच्चों, तो ये केस वन में उसका interestondrawing इस तरह से निकल जाएगा। ठीक है, पॉइंट हटाइए, यहाँ जीरो बढ़ाइए, इस जीरो से इन दो जीरो से ये दो जीरो काट दीजिए, इससे इसको काट दीजिए। Four into one, sorry four into three twelve, three into twenty five seventy five. तो सेवेंटी फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव करेंगे तो बच्चों आपका आंसर आएगा वन एट सेवन फाइव। तो interestondrawing केस वन में निकल कर आया बच्चों rupees seven, uh, one eight seven five, यानी जब वो पैसा हर क्वार्टर के बिगनिंग में निकाल रहा था। केस टू में वो सेवेंटी फाइव हंड्रेड ही निकाल रहा है, लेकिन हर क्वार्टर के एंड में निकाल रहा है। तो टोटल ड्राइंग्स तो उसकी अब भी seventy five thousand into four रहेगी, रेट ऑफ इंटरेस्ट अब भी टेन ही रहेगा, लेकिन एवरेज टाइम पीरियड फोर पॉइंट फाइव मंथ्स हो जाएगा बच्चों इंस्टेड ऑफ सेवन पॉइंट फाइव, क्योंकि जब भी पार्टनर क्वार्टर के एंड में पैसा निकालता है तो एवरेज टाइम पीरियड फोर पॉइंट फाइव मंथ्स लिया जाता है। इसे आप सॉल्व करेंगे तो बच्चों आंसर आएगा one one two five. Now look at case number three, यहाँ भी वो सेवेंटी फाइव हंड्रेड ही निकाल रहा है, पर क्वार्टर निकाल रहा है, तो इंटू फोर कर दीजिए टोटल ड्राइंग के लिए। रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ भी टेन परसेंट पर एनम है, मगर यहाँ पर वो पैसा during the middle of every quarter निकाल रहा है, यानी हर क्वार्टर के मिडिल में, तो ऐसे में एवरेज पीरियड सिक्स मंथ्स आ जाएगा और interestondrawing निकल कर आएगा बच्चों रुपीज़ फिफ्टीन हंड्रेड। सही है बच्चों, तो जब भी हमारा पार्टनर क्वार्टरली पैसा निकालता है तो बिगनिंग का एवरेज पीरियड सेवन पॉइंट फाइव मंथ्स लिया जाता है, मिडिल का एवरेज पीरियड सिक्स मंथ लिया जाता है और एंड का एवरेज पीरियड फोर पॉइंट फाइव मंथ्स लिया जाता है। ठीक है बच्चों, इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया बच्चों।